इत्तिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा अस्सलाम अलेकुम रहमतुल्लाई वरकातु इत्याद मैं आप सभी का खैर बग्दमा अहम खबरों पर एक नज़र बेलगाम शहर में आज भी खामोशी चाहिए पुलीस एंबुलन्स या फिरेकाद कोई शक्स नहायती अहम काम को लेकर ही बाहर गुमता दिकाई दे रहा था आज इत्वार को सुबद चार गंटे की छूड़ दी गई थी इस वक्त में लोगों ने जरूर चीज़ों के खरुदू फरुख फर्माई बाजार में काफी भीड़ी इस वक्त नज़र आई पर इसके बाज शहर में सन्नाटा चाया रहा खैर किसी तरह से दो दिन के कर्फि क्योंको अगले छे दिनों के लिए भी कायम रखा जा सकता है पर इसके कोई सरकारी तस्दीक अभी तक नहीं हुई है वजिर दाखला रियासत ने इस पर कुछ कहने से अभी तो डाला है पर इस देश में कब क्या फैसला लिया जाए इसका कोई अंदजा नहीं लगा जा सकत है तो अवाम के सर्थ होपा जाता है कहीं पुलिस पिछली मरतबा की तरह लाठीया न बरसा है वरना को लेकर लोगों में इतना खौफ नहीं है चितना उनकी रोजी रोटी को लेकर है अगर पुरे शहर का जाजा लिया जाए यूं कहिए कि अगर पुरे मुल्क की तस्वीर को अपने नाज़रों के सामने लगने कुषिष करें तो यह खामोशी अवाम की हिमायत ना समझने मैंहसले इए अक्सर मेडिया वाम की जानिव से खुशी से बंद करने की बात को सुर्क्यों में शाया किया गया पर हक्रीगत है कि यह खुश्षों के साथ बंद नहीं किया है बलकि हुकूमते अवाम के सब्रकाई उंतिहान ना ले इसा भी कईयों का खैना है हम सभी जानते हैं और इस पर बार बार तफिरा भी हुआ है कि गरीब पिजड़ा तबका जिसका गुजारा हर रोज की देहडी पर होता है मजदूर कुली जिसे हर रोज कुछ न कुछ कमाई हाथ लगती है तब ही वो घर पर जाकर उसका अपना गुजारा कर लेता है आखर हुकूमते इन पर क्यों तवज़ों नहीं देती हर रोज आक्शिजन पर तफिरे मुबास हो रहें से गड़ों लोग आक्शिजन ना होने प अगर बार बार अपनी गलती ही अवाम के सर मार कर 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 फियू लॉगडाउन को लगाए जाए और कहा जाए कि ब्रेक दी चेन के तहति यह सब करना पड़ता है तो आप शौक से कर फियू लगाए पर दिहाड़ी मजदूर गरीब नादार ज़रतमंदों को बहुत बड़ा करने से जमीनी हकीकत कभी बदला नहीं करती जब तक अवाम के दिल में डर है तब तक यह कर्फ्यू लॉगडाउन चलता रहेगा पर जिस दिन इनका मौत को लेकर डर खत्म हो जाएगा हुकूमतों को अवामी बगावत का सामना करना पड़ेगा यह वो वक्त था जब आप अवाम जहनी तोर पर कितनी गुलामी में मुझतला हुई है इसका अंदादा लगाने के बराबरता खैर अब फिर हमते के कर्फ्यू की बात कहीं जा रही है क्या ऐसा नहीं लह रहा है क्या अब हुकूमत की जानित से ज्यादती की जा रही है और सवाल तो यह भी उठता है क जब वैक्सिन लेने के बार इसे हो रहा है निए जिन लोगों को वैक्सिंटी जा रही है और वैयादती ज़ीरिया अब पॉरसक्याया के जिए अस्पताल में इलाज के लिए जाना ही पड़ेगा मरीज की क्या कैफियत होगी क्योंकि आज भी अस्पताल नहीं है जबके वैक्सिनेशन तो महत 10 पीसद ही हुआ कहने का मतलब कर्फियो लॉक्डाउन इसका इलाज नहीं है गरीबों को जिन्दा रखने की कोशिच होनी चाहिए वरना मुलको आज जिस तरह कोरोना पॉजिटिव में पहले नंबर पर पहुंचा है उसी तरह गरीब मुलकों के फैरिस्ट में भी पहला नंबर हासिल होने में देर नहीं लग सकती है अगर इसी तरह से बंद कर्फियो लॉक्डाउन के जरिए हवाम की रोजी रोटी चीन नहीं जाए तो भारत गरीब मुलकों के फैरिस्ट में अवल नंबर पर आना मुश्किल नहीं है दो दिन मुकमल कर्फियो का एलान तो हुकूमत की जानिब से किया गया जिनकी शादी जिलास पहले सब्सक्राइब पचास लोगों की या दो सो लोगों की छूट दी गई थी पर चिकोड़ी में लॉक्डाउन के परवा न करते हुए बड़े ही धुनदान से शादी करने व अफसलान को ही तो अफसर पुरो अपुर्वा बिद्री ने पांच अफरादों पर या फायार दर्ज की मुकद्मा दर्ज होने की बात शादी की खुश्यां मायुसी में तब्दील हो गई कोरोना दौर में भी शांदार शादियों करने की वारदत तेच्च कोड़ी में होन काउन क्या मशवरा दे इसका कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता पूरे मुल्क में कोरोना को लेकर हाहां कार मचा हुआ है ऑक्सिजन की कमी से हर रोज सेक्ड़ो लोग मरनी की वारदते पेश आ रही है पर वी यारल ट्रास्पोर्ट के मालिक और साभी वाजपा के माया ऐसा इनका कैना अब इसके इस मशवरे पर सभी खामुश है और सोचर क्याकिरी ने कैसे समझाए जाए पूरी दुनिया ऑक्सिजन की कमी से परेचान है लहाजा विजैशन के शवर नहीं मशवरा देकर ऑक्सिजन के मसले को ही हल कर दिया क्या ऐसा सवाल भी पूछा ज लेकर भाशन और बाते करते रहते सभी रियासत के वजीर आला यानि मुक्व मंत्री क्या स्कूल जाने वाले बच्चे हैं बार बार पारट सिखाने के लिए मोद्य आते जाते रहते और मिटिंग तलब फरमाते रहते फिर मन की बात अलग से करते हैं इस पर सिद्धरामया सबीर यासत के वजीर के स्कूली बच्चे हैं तुम क्या हैड माश्टर हो ऐसा तंच पर्माएं हर खबरों का सिलसला यूही चलता रहेगा देख तेरे इत्याद नूश शुक्रिया अलाव